Hello friends, welcome to our YouTube channel Travel Khan तो आज हम बात करेंगे एहमदाबाद रिल्वी स्टीशन के बारे में और साथ ही में कुछ सुईधाएं चूकि इस टीशन पे उपलब्ध है साथ ही में हम चर्चा करेंगे नियर्बाइ विजिटिंग प्लीसिस के बारे में जोकि एहमदाबाद रिल्वी स्टीशन के पास है एहमदाबाद भारत में इससे सबसे बड़ी शहर और गुजरात की पूर रास्थानी में से एक है यह साबरमती नदी के तड़ परस्तत है जोकि टूरिस्ट का अट्राक्शन केंदर है यह अपनी कॉर्टन टेक्स्टाइल, डामिन कटिंग और स्ट्रीट फूट जैसे चीजों के लिए प्रस्त है साबरमती आश्रम हात्मा गांदी का निवासस्तान है जो एहमदाबाद शहर में सबसे प्रस्त है घांदी जी भारत की आजैदे के लड़ाई के दौरान करीबन 12 वर्षों तक यह साबरमती आश्रम में रहे थे इस आश्रम में एक संग्राले है जिसका नाम घांदी इसमारक संग्राले है एहमदाबाद स्टेशन के पास कुछ अधर ट्यूरिस्ट विजिटिंग प्लेसे हैं जैसे की स्वामी नाराण अक्षरदाम जो की 0.8 किलोमेटर की दूरी पर है और सबसे प्रमुख यहां पर जो इस्तित है वो है साबरमती आश्रम जो की करीबन 6 किलोमेटर की दूरी पर है एहमदाबाद रेलवी स्टेशन से इसके बाद हम जानते हैं सरदार वललबाई पटेल राश्रे संगराले के बारे में जो की करीबन 4.1 किलोमेटर की दूरी पर है अब हम बात करेंगे एहमदाबाद जंक्षन स्टेशन के बारे में एक भाग है कालूपूर साबरमती रिवर साइड और दूसरा भाग है सारसपूर साइड स्टेशन पे कुल 12 प्लेटफॉर्म है प्लेटफॉर्म नमबर करमांग 1, 2, 3, 4 से लेकर 12 तब कालूपूर रोड की तरफ है जब कि अगर यातरी प्लेटफॉर्म 10 या 11 पर जाना चाहते हैं तो सबसे छोटा रास्ता बैक साइड यानी सारसपूर की तरफ से आना होगा प्लेटफॉर्म नमबर 12, 10, 11, 9 की रूप में इस तरफ इस्तित है Medical Shops, Inquiry Desk यहां मौझूद है कॉल पर पूछ ताज कक्ष के साथ सीधे संपक के लिए 139 डायल कर सकते हैं एमदवद स्टेशन से अगर हम बात करते हैं एरपोर्ट की तो एरपोर्ट करीबन 10 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है स्टेशन में एक साइट साइबर काफे भी है और कालूपूर प्लाटफॉर्म वन की तरफ I Say Say Bank, Canra Bank और Bank of Baduda की 3 ATM आउटलिट मौझूद है स्टेशन के दोनों साइट दो अच्छे रेस्टोरेंट भी उपलब्ध है सामान रखने के लिए Clock Room, Post Office, Bus Stand और साइटी में एक मंदर भी स्टेशन के मुख्य द्वार कालूपूर रोड की तरफ उपलब्ध है स्टेशन के दोनों तरफ कालूपूर और सरस्पूर में Prepaid Taxi, Auto साइटी में पार्किंग की फैसलिटी, वाश्रूम और वीटिंग रूम की सुईधाएं भी यहां उपलब्ध है अब हम बात करते हैं जुबली अस्पताल की प्लाटफॉंग नंबर एक कालूपूर के पास और हैंजर सिनेमा मूवी थीटर सारस्पूर की तरफ इस्तित है थैंक्यू सो मच फ्रेंड्स ये थी हमारी जानकारी एमदाबाद रिल्वी स्टेशन के बारे में यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपनी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें यदि आप हमारे चानल पे न्यू यूजर हैं तो हमारे चानल चावल खाना को सब्सक्राइब करें और ऐसे वीडियो के चानकरी के लिए बेल आइकन को क्लिक करें. To order delicious food during your train journey where you eat well and spend less, please call on 880-313-131 or you can download our app TravelKhana.